अस्सलाम वालेकुम। आज की जो वीडियो है अगेन आप लोगों के लिए कुछ निचेज़ लेके आया हूँ जो बहुत ही इजी कंपटीशन वाली हैं और एज़ यूजुअल आप लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आता है इस तरह की वीडियोस के ऊपर जिसमें आप लोगों के साथ कुछ निचेज़ शेयर करता हूँ। तो अगेन आज कुछ अच्छी निचेज़ लेके आया हूँ जिन पर आप काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपके स्क्रीन पर जो नज़र आ रही है साइट का यूआरएल भी आप देख सकते हैं और इसके स्टैट्स भी आप लोग देख सकते हैं। तो जितनी दफ़ा मैं सारे स्टैट्स को रिपीट कर चुका हूँ, मेरा नहीं ख्याल कि इनको अलग दोबारा दोबारा बताने की ज़रूरत है। सो ये जो बेसिकली जो निच है इस साइट की, ये थोड़ी सी टेक पे है लेकिन मल्टी निच साइट है। It's not a niche blog, niche based blog जो एक ही निच पे काम कर रहा हो। इसके अंदर आपको टीवी के ऊपर है, वीपीएन के ऊपर और इसी तरह इंटरनेट वगैरह की सर्विसेज के ऊपर ये मिक्स्ड साइट है। बट ये सारी जो है वो क्लोजली रिलेटेड निचेज हैं। तो इट्स अप टू यू, आप सेम टू सेम बनाओ या किसी एक पर्टिकुलर कैटेगरी पे जाओ। तो एक ऑप्शन तो ये हो गई आपके पास, ठीक है। सेकंड ऑप्शन आपके पास है, आपको साइट का नाम नजर आ रहा होगा चैनल लिस्ट। निच क्या बनती है कि जितने भी चैनल्स हैं दुनिया के अंदर उनके ऊपर उनको आप एक as a topic, as a niche select करके उनके ऊपर एक साइट बना सकते हो। सो स्टैट्स आप लोग देख सकते हो, फोर डी आर है। फोर डी आर का क्लियर मतलब ये है it's a weak site, four hundred and thirty nine R Ds हैं। अगर इनकी पावर होती तो डीआर का स्कोर हाई होता, that means these are junk referring domains. और थर्टी सिक्स थाउजेंड ट्रैफिक है। साइट का थोड़ा सा सूरत आपको दिखा देता हूँ। ये पेजेस आपको बने नजर आ रहे होंगे जो इंटरलिंक्ड हैं, ठीक है, डिफरेंट कंट्रीज के हैं ये। ऐसा नहीं है कि it's a USA based blog, इसके अंदर डिफरेंट कंट्रीज के हैं बिकॉज हर दुनिया दुनिया के डिफरेंट कंट्रीज के अंदर डिफरेंट चैनल्स एग्जिस्ट करते हैं। तो ये तो कुछ हैं, बाकी इसके अलावा और भी बहुत सारे होंगे, आप साइट को फर्दर एक्सप्लोर कर सकते हो। तो फर्दर एक्सप्लोर करने का क्या तरीका होता है, उसके लिए सिंपली आपको Semrush के ऊपर जाके उस डोमेन का जो यूआरएल है उसको चेक करना है ताकि आप उसके स्टैट्स को देख सकें। तो Semrush बेसिकली एक टूल है जिससे आप किसी भी साइट के stats, keywords, pages and backlinks को देख सकते हो। ये बहुत ही ईजिली अवेलेबल टूल है, फोर फाइव डॉलर में मिल जाएगा। ये सेलर आपको देते हैं मार्केट में, तो इनसे आप ले सकते हो। अदरवाइज अगर आपको फ्री में चाहिए, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा, उसके थ्रू अगर आप साइन अप करते हो Semrush का तो ट्रायल मिलता है आपको। उसके अंदर आपको अपनी क्रेडिट कार्ड डिटेल्स देने के बाद में आपको जो है इस तरह का एक प्रूफ आएगा, वो आपने मुझे ईमेल कर देना है इस ईमेल के ऊपर, एंड then आपको मेरी तरफ से थर्टी निचेज फॉर फ्री मिल सकती हैं। अगर स्टिल आपको निचेज और चाहिए तो व्हाट्सएप का ग्रुप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको ज्वाइन कर लें डेली बेस पे, रेगुलर बेस पे तकरीबन। कभी कभी कोई नागा भी हो जाता है बट वहाँ पे निचेज हम लोग शेयर करते रहते हैं आप लोगों के साथ। सो ये साइट के स्टैट्स हैं जी। तो ये दो हज़ार बाईस जुलाई से इस जुलाई तक एक साल के अंदर इसकी ग्रोथ आप लोग देख रहे हो। तरीकाकार क्या होता है, आपके पास जब ये टूल आ जाएगा, आपने सिंपल इसके ये वाले जो कीवर्ड्स हैं यहाँ पे जाके आप इसके जो पेजेस हैं वहाँ से देखोगे कि किन पेजेस पे कितनी ट्रैफिक है। सो सपोज कर लो यहाँ पे अभी मैंने पोजीशंस का टैब ओपन किया है, तो ये आप पेजेस का टैब ओपन करोगे ताकि जितने भी पेजेस बने हुए हैं इस वेबसाइट के वो सारे के सारे आपके पास शो होने लग जाएं। एज you can see इसके टोटल 77 पेजेस हैं और आपने ट्रैफिक देख ली है ऑलरेडी कि इसकी कितनी ट्रैफिक है। एंड uh, यहाँ से आप इजीली यहाँ से एक्सपोर्ट करो और पूरी पेजेस की लिस्ट विद these स्टैट्स आपके पास आ जाएगी। स्टिल अगर आपको फर्दर इसको ब्रेक डाउन करना है, कीवर्ड्स में चले जाओ, पोजीशंस में चले जाओ, सारे कीवर्ड्स में से अपनी मर्जी से फिल्टर्स लगाओ, जैसे मर्जी प्ले करो। और इसके अलावा और भी Semrush के यूज़ करने के इतने तरीके मैं बता चुका हूँ कि ये मैजिक टूल है, ठीक है। और इसका वैसे भी कीवर्ड का नाम मैजिक टूल है, आपके लिए ये सबसे बेस्ट टूल है। ओके, फर्दर हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस हैं, तो अगली जो ऑप्शन है उसका नाम आप लोग देख सकते हो। ये बेसिकली होम अप्लाइंसेस के ऊपर एक साइट है। आ, इसके अंदर आपको यहाँ पे ये शो हो रहा होगा। इसके अलावा और भी काफ़ी टॉपिक्स हैं इसके ऊपर। इसका डीआर देख लें, इसकी ट्रैफिक आप लोग देख सकते हो। It's a great site जिसकी डोमेन्स बिल्कुल भी नहीं है रेफरिंग, बट ट्रैफिक एटलीस्ट कुछ ना कुछ है, तो ये हंड्रेड एंड टू हंड्रेड के दरमियान में फॉल करेगी पर मंथ पे। इसी तरह से जो अगली है उसमें नाम पढ़ सकते हो, stats D R five, twelve K traffic है, बहुत ज़्यादा नहीं है बट कम भी नहीं है, ठीक है। तो ये सारे ब्रांड्स वगैरह को कवर कर रखा है इसने। ये मुझे लग रहा है कोई सर्विस बेस्ड साइट है, बट बट यहाँ से आपको काम की चीज़ मिल सकती है। Okay, the next one is Peacock T V Samsung dot com. Stats देख लें, एटीन के ट्रैफिक है, फोर्टी थ्री आर डीज हैं, this is nothing, ठीक है। ट्वेंटी थ्री डी आर का मतलब है थोड़े बहुत अच्छे लिंक्स होंगे इसके, बट इतने भी अच्छे नहीं। आ, यहाँ से अगर आप नीचे आते हो तो ये सारा होम पेज है, बड़ी बेसिक सी निच साइट है, ठीक है। फर्दर एक्सप्लोर कैसे करना मैंने बता दिया। अगली ऑप्शन है गेट I S P info, ये इंटरनेट के ऊपर है, फाइव है और एटीन के ट्रैफिक इसका भी है, three hundred fifty six R Ds हैं, कुछ भी नहीं है। और ये सारे ब्लॉग पोस्ट पब्लिश आपके सामने होम पेज पे नजर आ रहे हैं आपको, ये इसकी कैटेगरीज हैं। तो ये देखें, free internet, cable TV, internet plans, तो ये सारी इंटरनेट के ऊपर ही बनी हुई है, ठीक है। इसी तरह से स्मार्ट डिवाइसेस के ऊपर है ये site, different smart devices use होती हैं। सो उसमें आप यहाँ पे ये देखो और यहाँ पे ये देखो, fifty two K traffic, that's a lot of traffic. और कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है, आप लोग आप लोगों को आइडिया होगा इस चीज़ का, इसकी वर्थ कितनी है। इसी तरह से जो अगली ऑप्शन है ये भी होम के ऊपर ही है, ज़ीरो डी आर है, तकरीबन ज़ीरो पॉइंट सिक्स है, it's a zero and eleven के ट्रैफिक है। तो ज़ीरो साइट जिसकी कोई अथॉरिटी नहीं है, अगर वो इलेवन के ट्रैफिक ले सकते हैं तो आपको क्या प्रॉब्लम है। डोरबेल, कैमरा एंड वैक्यूम्स, इन तीन प्रोडक्ट्स के ऊपर ये काम कर रही है। एंड फाइनली ये है थर्टी डी आर है, वन पॉइंट वन के इसका जो रेफरिंग डोमेन्स हैं, सिक्सटी टू के ट्रैफिक है इसकी। सो, ये सारे जो पेजेस इसके बने हुए, बेसिकली इसको मैंने इसलिए सिलेक्ट किया था, इसकी एक स्ट्रेटजी ये है कि आप जितनी भी पोस्ट है उनको अपने होम पेज पे शो करवा देते हो, जैसे आपको ये शो हो रही है। तो ये भी एक लोग टेक्निक यूज़ करते हैं, अपनी पेज के ऊपर जितनी पोस्ट वो कर सकते हैं वो करने के बाद उसको होम पेज पर रख देते हैं, ताकि होम पेज पे सारा लिंक जूस जो है वो इन पोस्ट को वन बाय वन जाए, ना कि फर्दर क्लिक डेप्थ जो है वो बढ़ती जाए। तो इस तरह से इसका फायदा क्या होता है, आपका जितने भी पेजेस होते हैं सब के ऊपर इजीली क्रॉलर चला जाता है, क्योंकि होम पेज के ऊपर क्रॉलर की ज्यादा एक्टिविटी होती है एंड वहां से इन पेजेस पे इजीली वो पेज चला जाएगा। सो इंडेक्सिंग अच्छी रहती है एंड रैंकिंग जल्दी आती है, सो डेफिनेटली फायदा तो होता ही है। बट ये आपकी साइट की कोई लुक नहीं बनती इस तरह से, पूरा पेज मेसी हो जाता है और this is not a good approach by the way. But ये वो लोग करते हैं जो क्विकली uh, साइट को किसी जगह पे ले जाके बाद में जैसे भी उसको खेलना चाहें उसके साथ, this is an option for them, this is not a good और नेचुरल ऑप्शन। गूगल को ये पसंद भी नहीं है ये चीज़, ठीक है। uh, ये मैस किया हुआ है होम पेज के ऊपर, तो this is not a good option जो आपको करनी चाहिए। That's it for this video, hopefully video आपको पसंद आई होगी। इसी तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।